हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं आपके लिए एक और वैकेंसी की अपडेट लेकर आ गया हूँ और आप सभी के पास इसकी जो पीडीएफ है वो ऑलमोस्ट सभी के पास पहुँच गई होगी, लेकिन मैं आपको साथ ही बताने वाला हूँ कि कैसे आपका फॉर्म जो है फिल होगा, कैसे आपको फॉर्म फिल करना होगा। आपके पास पीडीएफ पहुंच गई है, अच्छी बात है। अगर आपके पास नहीं पहुंची है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप नर्सिंग चैलेंजर्स के अंदर आ जाना और वहां से पीडीएफ ले लेना। दोस्तों यहाँ पे ही आपको लिंक मिलेगी, पीडीएफ के अंदर एक लिंक मिलेगी, उसी से आपको फॉर्म फिल करना होगा। लेकिन आप उसको जब क्लिक करेंगे, उसके ऊपर उस लिंक को जब ओपन करेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है वो प्रोसेस मैं आपको समझाने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मेरे को अभी पूछ रहे थे कि सर वैकेंसी आई है और इसमें जो लिंक है उसको ओपन करने के बाद आगे समझ में नहीं आ रहा कि कैसे अपना फॉर्म में हम भरे। तो वही प्रोसेस में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। पहले समझ लेते हैं कितनी क्या वैकेंसी है और कैसे आपको जो है फॉर्म फिल करना है, वो तो मैं आपको समझा ही दूंगा। कितनी क्या सैलरी है वो भी जान लेते हैं। दोस्तों ये जो वैकेंसी है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है, पहले समझ लीजिए। यहाँ पे जो वैकेंसी है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है और ये जो वैकेंसी निकाली गई है वो निकाली गई है Jagjivan Ram western railway hospital Mumbai central. जो मुंबई सेंट्रल में हॉस्पिटल है जगजीवन राम western railway हॉस्पिटल, उसी के अंदर ये वैकेंसी निकाली गई है। बहुत ही अच्छी खासी आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। हालांकि ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जरूर है, लेकिन सैलरी आपको बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पे मिलने वाली है। तो दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, बिना एग्जाम के आप सेलेक्ट हो सकते हैं, बिना पैसे आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। घर बैठे अपना फॉर्म भर दीजिए और यहाँ पे अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ आप वहाँ पे कमा सकते हैं। तो दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई ज़रूर कर देना। यहाँ पे जानते हैं कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों एक बात मैं आपको पहले बता देता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो आप चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को भी दबा देना ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट अपडेट जल्दी से जल्दी मिलती रहे। दोस्तों ये जो वैकेंसी है वो किस लिए निकाली गई है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे। अभी आपको पता होगा कोविड नाइन्टीन चल रहा है, जो कोविड नाइन्टीन है वो चल रहा है, अभी वापस जो है फैल रहा है ज़्यादा, तो ये जो वैकेंसी है उसी के आधार पर निकाली गई है। कोविड नाइन्टीन ज़्यादा फैलने की वजह से वैकेंसीज निकाली जा रही है। हम जैसा सोच रहे थे पहले, जैसा सब सोच रहे थे जो मेडिकल लाइन में है, चाहे वो फिर एम बी बी एस कर रखे हो, चाहे जी एन एम कर रखे हो, चाहे बी एस सी नर्सिंग कर रखे हो, चाहे फिर उन्होंने जो है लैब टेक्नीशियन का कोर्स किया हो, कुछ कोई भी डिप्लोमा हो या फिर कोई भी कोर्स किया हो, सभी ने यही सोच रखा था कि कोविड आ चुका है, जो कोरोना है, कोरोना वायरस ने दहशत फैला दी है, ले अब जो है अपनी वैकेंसी जाएगी। लेकिन गवर्नमेंट क्या कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो है वैकेंसी निकाल रही है, सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसीज निकाल रही है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लेंगे और इनको वापस निकाल देंगे, यही काम बचा अब गवर्नमेंट के पास। देखिए आपको कैसे फॉर्म फिल करना होगा। दोस्तों ये जो पीडीएफ में लिंक आपको जो दी गई है, इसी लिंक से आपको अपना फॉर्म फिल करना होगा। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास में कैसा इंटरफेस आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, और कैसे आपको अपना फॉर्म फिल करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले समझ लेते हैं कब से कब तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे और सैलरी मैंने आपको बताई दी है, चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपको यहाँ पे मिलने वाली है। दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट है वो है छः अप्रैल। तीन अप्रैल से यानी कि आज से लेकर आप छः अप्रैल तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तीन दिन का आपके पास में समय है, तीन दिन के अंदर आप अपना आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आपका जो इंटरव्यू होगा वो आपका इंटरव्यू व्हाट्सएप के थ्रू या फिर कॉल के थ्रू आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू में अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको वहाँ पे बुला लिया जाएगा। दोस्तों जो आपका इंटरव्यू होगा वो होगा आठ अप्रैल को। छः अप्रैल तक आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और आठ अप्रैल को आपका इंटरव्यू हो जाएगा। जिनका भी इंटरव्यू होता है और जो सेलेक्ट होते हैं उनको बुला लिया जाएगा, जो सेलेक्ट नहीं होते हैं उनको नहीं बुलाया जाएगा। देखिए यहाँ पे कितने क्या पोस्ट है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए C M P G D M O, ये एम बी बी एस वालों की है, चौदह पोस्ट जिसमें तिरपन साल एज लिमिट रखी गई है, पिचहत्तर हज़ार पर मंथ इनकी सैलरी रहने वाली है। लेकिन अपने को तो जानना है नर्सिंग सुपरिंटेंडेंट की जो स्टाफ नर्स है इसकी वैकेंसी कितनी क्या है। यहाँ पे टोटल उनसठ उनसठ पोस्ट है, जिसमें एज लिमिट की बात करें तो 20 साल से लेकर 40 साल के बीच के जो भी कैंडिडेट है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी मिलने वाली है, साथ ही आपको एडमिसिबल अलाउंस भी मिलने वाला है। यानी कि आपको आठ से दस किलोमीटर तक जब आप ट्रेन में जो है आप अगर सफ़र करते हैं तो आप आपसे किराया नहीं लिया जाएगा। एडमिसिबल अलाउंस भी यहाँ पे आपको मिलेगा। देखिए आगे जो वैकेंसीज इनमें रेडियोग्राफर की भी है, रीनल रिप्लेसमेंट या हीमोडायलिसिस टेक्नीशियन की भी है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की भी है। यानी कि यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज है जिस जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, सिर्फ और सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है सारी की सारी। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, जो नर्सिंग सुपरिंटेंडेंट की वैकेंसी निकाली गई है उसमें क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगी गई है। जिन्होंने जीएनएम कर रखा है, जिन्होंने जीएनएम का डिप्लोमा कर रखा है तीन साल का, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जिन्होंने इंडियन नर्सिंग काउंसिल से बीएससी नर्सिंग कर रखी है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी कि जीएनएम के कैंडिडेट और बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे एक चीज़ और बताई गई है और वो ये है, candidate with experience of working in critical unit of more than fifteen beds in Covid hospital. जो भी कोविड हॉस्पिटल में अभी काफ़ी दिनों से जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे बहुत सारी वैकेंसीज निकल रही है। जो कोविड हॉस्पिटल्स बनाए गए हैं उनमें अगर पंद्रह बेड से ज़्यादा की किसी भी हॉस्पिटल में किसी भी बच्चे ने काम किया है, किसी भी स्टूडेंट ने काम किया है, तो वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। क्रिटिकल यूनिट में अगर उन्होंने काम किया है तो उनको पहले लिया जाएगा। देखिए जिनके पास एक्सपीरियंस है तो सीधी सी बात है उनको तो पहले ही लिया जाएगा। उनको पहले पूछा जाएगा तो वो तो बता ही देंगे कि हमने 15 बेडेड जो हॉस्पिटल है उसमें वर्क किया है कोविड हॉस्पिटल में, तो उनका वर्क भी वहाँ पे चेक किया जाएगा। ऐसा नहीं कि आप फर्जीवाड़े से आप जा सकते हो। यहाँ पे तो आप बोल दोगे कि हमने 15 बेड का जो है कोविड हॉस्पिटल में जो है जॉब की है, लेकिन वो आपको पूछ सकते हैं, कुछ भी आपको पूछ सकते हैं कि कोविड हॉस्पिटल में क्या क्या होते हैं, कैसा होता है, कुछ भी आपको पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स आप बच के रहिए इस चीज़ से। ऐसा नहीं है कि आपने बता दिया कि 15 बेडेड जो हॉस्पिटल में हमने जो है वहाँ पे वर्क किया है। आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी लिया जाएगा, ऐसा नहीं है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपको जो है अपलोड करना होगा। देखिए आगे बात करते हैं यहाँ पे जो कैंडिडेट है, देखिए यहाँ पे जो भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर रहे हैं उनके पास में एकेडमिक क्वालिफिकेशन होनी चाहिए डेट ऑफ इंटरव्यू से पहले पहले। जब आपका इंटरव्यू लिया जाएगा उससे पहले पहले आपके पास में कंप्लीट क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। आगे देखिए, those who are appearing and in not and और waiting result of final examination are not eligible. यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है जो अभी फोर्थ ईयर में है या फिर जीएनएम के थर्ड ईयर में है, जो लास्ट ईयर के अंदर है, जो वेट कर रहे हैं रिजल्ट का, वो भी इसके लिए अप, जो है एलिजिबल नहीं है। वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई ना करे, आपको किसी प्रकार का कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ पे आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जो फोर्थ ईयर में है, जो अभी रनिंग में है, जो लास्ट ईयर में है और जो वेट कर रहे हैं रिजल्ट का, वो इसके लिए आवेदन ना करे। जिनके पास में सर्टिफिकेट है रजिस्ट्रेशन नंबर का, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी लगाना होगा, कास्ट सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा, जिससे आपको जो है एज रिलैक्सेशन मिल सकता है। एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा, लेकिन आपको जो कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है वो लगाना है सेंट्रल गवर्नमेंट का। जो सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट बनता है वहीं आपको लगाना होगा। दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, no T A pass PTO facility of accommodation and transport will be provided. किसी भी प्रकार का टीए नहीं मिलेगा, ना पीटीओ मिलेगा, ना ही कोई अकोमोडेशन की फैसिलिटी मिलेगी, ना ही आपका कोई ट्रांसपोर्ट हो पाएगा। तो आपको यहाँ पे परमानेंट यानी कि जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पूरा नहीं होता है तब तक आपको यहाँ पे जॉब करना होगा। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आगे देखिए, यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशंस भी दी हुई है, उनमें भी यही लिखा हुआ है जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है वो है तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक, तीस तारीख और नौवां महीना 2021 तक आप यहाँ पे जॉब कर सकते हैं। छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट है जिसके अंदर आप जो है जॉब कर सकते हैं। छः महीने के लिए यहाँ पे आप जॉब कर सकते हैं। बाकी आप टर्म कंडीशंस और पढ़ लेना। यहाँ पे एनओसी भी लगानी होगी, जो अभी जॉब कर रहे हैं करंटली उनको एनओसी लगानी होगी। और यहाँ पे लिखा हुआ है नो प्राइवेट प्रैक्टिस और any other employment will be permitted during the subsistence of the contract period. यानी जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पे जो जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनको नहीं लिया जाएगा। जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पे अभी जॉब कर रहे हैं वो गवर्नमेंट में है, अगर अगर गवर्नमेंट के थ्रू गए हैं तो उनको ले लिया जाएगा। ये भी यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ, बाकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस और है वो भी आप देख लेना। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे ये भी यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। Date of birth certificate, tenth and twelfth की मार्कशीट आप यहाँ पे लगा देना। टेंथ के मार्कशीट के अंदर जो है डेट ऑफ बर्थ आपकी लिखी है। आगे क्वालिफिकेशन एग्जाम पासिंग सर्टिफिकेट, जो भी आपकी मार्कशीट है वो सारी की सारी, चाहे वो कॉलेज की हो चाहे वो टेंथ एंड ट्वेल्थ की हो, वो सारी की सारी आपको लगानी होगी। साथ ही रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी आपको लगाना होगा, चाहे किसी भी स्टेट का हो, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जिनके पास में है वो लगा दीजिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट पहले इन्हीं को लिया जाएगा भाई। देखिए जिनके पास एक्सपीरियंस है पहले उन्हीं को लिया जाएगा, जिनके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है कोविड हॉस्पिटल का वो लगा दीजिए ताकि आपका जल्दी नंबर आ जाए। आगे कास्ट सर्टिफिकेट आपको वही लगाना होगा जो सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट का आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होगा। बाकी यहाँ पे कुछ भी नहीं है, आगे तो कुछ भी नहीं है। आगे आप और देख लेना इस पीडीएफ के अंदर कुछ भी आपको अलग से कोई दिखाई देता है तो। चलिए मैं आपको इस लिंक से आपको बता देता हूँ कैसे अपना फॉर्म जो है फिल करना होगा। चलिए मैं पॉज करके दिखा देता हूँ। दोस्तों जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना होगा, ऐसा इंटरफेस आने के बाद में बच्चे पूछते हैं कि सर अब हम जो है अपना फॉर्म कैसे फिल करें, क्योंकि यहाँ पे तो कुछ ऐसा है ही नहीं कि यहाँ से हम जो है अपना फॉर्म फिल कर सकें। जैसे आप लिंक को ओपन करेंगे आपके सामने सिर्फ और सिर्फ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, लेकिन आप फॉर्म कहाँ से फिल करेंगे यही मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, इस लिंक को ओपन करने के बाद यहाँ पे आना होगा और यहाँ पे अप्लाई नाउ पे आपको क्लिक करना होगा। अप्लाई नाउ पे यहाँ पे दो है, एक तो रेगुलर फॉर्म है, एक है टेम्पररी फॉर्म। तो आपकी जो वैकेंसी है वो कौन सी है, कॉन्ट्रैक्ट बेस की, यानी कि टेम्पररी बेस पे आपको लिया जा रहा है। तो आपको क्या करना होगा, अप्लाई फॉर टेम्पररी फॉर्म। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज जो भी टेम्पररी हुई है वो सारी की सारी लिस्ट यहाँ पे है और यहाँ पे अप्लाई का बटन भी है। यहाँ पे देखिए अप्लाई पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे डाउनलोड है, यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो आप और यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे लास्ट डेट भी दी हुई है, यानी कि ये पहले के नोटिफिकेशंस है, आप देख लीजिए, और जो अभी का नोटिफिकेशन है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, ये आप देख लीजिए, ये नोटिफिकेशन नंबर है, यहाँ पे आप देख लीजिए एक अप्रैल, यानी छः अप्रैल की आपकी लास्ट डेट रहेगी और यहाँ से आपको अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के बाद में क्या इंटरफेस आता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और ये आप जो है आपका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है Jagjivan Ram western railway hospital Mumbai central, उसी वैकेंसी की बात कर रहा हूँ जिस वैकेंसी के बारे में अभी आपको बता रहा हूँ। तो चलिए अप्लाई करते हैं। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, यानी कि आप पहली बार यहाँ पे रजिस्ट्रेशन अपना कर रहे हैं। आप यहाँ पे पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। मोबाइल नंबर आप जैसे फिल करके आप सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके पास में ओटीपी आ जाएगा। अगर आप न्यू यूज़र है तो आप यहाँ पे न्यू यूज़र पे क्लिक करें। न्यू यूज़र पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे वो तो क्या है, जिनको जो ऑलरेडी पहले से रजिस्टर्ड है उनके लिए आपको क्या करना होगा, न्यू रजिस्टर जो न्यू यूज़र है उस पर आपको क्लिक करना होगा। देन आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे कंप्लीट डिटेल यहाँ पे भर देनी है। देखिए यहाँ पे आधार नंबर आपको डालने हैं। देन यहाँ पे मैं थोड़ा सा ब्रेक ले लेता हूँ एक बार। यहाँ पे आधार नंबर आपको डालने हैं, यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर डालने हैं, यहाँ पे आपको जेंडर चूज कर लेना है, यहाँ पे अपना नाम डाल देना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, यहाँ पे फादर्स नेम डाल देना है, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है। जो भी आप यहाँ पे फिल कर रहे हो वो सही सही आप फिल कर देना।
अपने मोबाइल नंबर सही डालना और ईमेल आईडी आप सही डालना, क्योंकि यहाँ पे आपको मैसेज मिलेगा, आपका इंटरव्यू भी होगा। और यहाँ पे आपको जो है अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है, यहाँ पे आपको एड्रेस डाल देना है, यहाँ पे स्टेट डाल देना है जिस स्टेट के हो, यहाँ पे सिटी का नाम डाल देना और अपने पिन कोड यहाँ पे डाल देना। देन आपको क्या करना होगा, उसके बाद में आपको सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स जैसे आप सेंड ओटीपी करेंगे उसके बाद आपके पास में एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको यूज़ करना है। जैसे मैंने आपको बताया था अभी पहले जो प्रीवियस जो चलिए मैं आपको एक बार बैक लेके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो मैंने अभी बताया है, देखिए यहाँ पे आपको जो है अपना मोबाइल नंबर डालना है फिर से और अपने सेंड ओटीपी क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ओटीपी आएंगे, यहाँ पे ये अलग बात है, वो मैंने आपको वहाँ पे बताया कि सेंड ओटीपी, ओटीपी आने के बाद में आपसे वहीं पे लिया जाएगा, वहीं पे ओटीपी आपको वहाँ पे डालनी होगी। देन आपको एंटर कर जाना है और वहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स जो भी मांगते हैं वो सारे के सारे आपको अपलोड कर देने हैं। जो भी इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है वो सारे के सारे आप फिल कर देना। ऐसे करके आपको जो है अपना फॉर्म फिल करना है। अगर आप पहले जो है पहले से आप अगर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो आप यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर डालिए आप और सेंड ओटीपी पे आप क्लिक कर दीजिए ताकि आपके पास में ओटीपी आ जाए और आप एंटर हो जाए। एंटर होने के बाद अपनी कंप्लीट डिटेल फिर से आप फिल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप पहली बार अगर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आप न्यू यूज़र पे क्लिक ज़रूर करें, न्यू यूज़र पे आप ज़रूर क्लिक करें ताकि आप अपनी हिस्ट्री जो है पहले अपनी वहाँ पे डाल देना, उसके बाद आपको जो है वहाँ पे कंप्लीट जो भी फॉर्मेट दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको जो है अपना फॉर्म फिल कर देना है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन पहले कर लिए है तो आप यहाँ से जो है अपने मोबाइल नंबर डाल के सेंड ओटीपी से सेंड ओटीपी करके और ओटीपी डाल के आप अपना फॉर्म जो है आगे का फिल कर सकते हैं। दोस्तों 3 दिन का टाइम है, आप जल्दी कीजिए ताकि आप यहाँ पे जॉब कर सके। दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन और मैंने आपको बता भी दिया है किस प्रकार से आपको जो है अपना फॉर्म भरना है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना ताकि वो भी ये फॉर्म जो है भर सके। मैंने कंप्लीट प्रोसेस बता दिए, बाकी आप भरते रहना, आप कंप्लीट फॉर्म यहाँ से भर सकते हैं। फिर मिलेंगे दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.